नमस्कार, vdtv bharat में आपका स्वागत है। भारत में नदियों का इतिहास काफ़ी पुराना है। सदियों से नदियों का पवित्र जल न जाने कितने लोगों को पवित्र करता आ रहा है और उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति भी। धीरे धीरे समय बदल गया और लोगों के रहने का तरीका भी, लेकिन नदियों ने अपना रुख नहीं बदला और आज भी निरंतर बहती जा रही हैं। ऐसी ही पवित्र नदियों में से एक है गोदावरी नदी। जी हाँ, अन्य नदियों की तरह गोदावरी नदी का भी अपना एक अलग इतिहास और कहानी है। गोदावरी दक्षिण वाहिनी गंगा महाराष्ट्र के नासिक जिले में पश्चिमी घाट के ब्रह्मगिरी पहाड़ियों में निकलती है और पश्चिम गोदावरी जिले के नरसापुरम में बंगाल की खाड़ी से मिलने के लिए दक्षिण पूर्व में यात्रा करती है। अन्य भारतीय नदियों की तरह गोदावरी की उत्पत्ति एक शिव मंदिर त्रयंबकेश्वर से हुई है, जो 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक है। त्र्यंबकेश्वर के बाद और नासिक से कुछ दूर पहले ही चक्रतीर्थ नामक एक कुंड है। यहीं से गोदावरी एक नदी के रूप में बहती है, इसलिए बहुत से लोग चक्रतीर्थ को ही गोदावरी का प्रत्यक्ष उद्गम स्थान मानते हैं। प्रायद्वीपीय भारत में सबसे लंबी नदी 3 राज्यों महाराष्ट्र, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश से होकर गुजरती है, जबकि इसके बेसन में मध्य प्रदेश, कर्नाटक, छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्से और उड़ीसा भी शामिल है। ये 3 कृषि जलवायु क्षेत्रों, 6 कृषि पारिस्थितिक क्षेत्रों से होकर गुजरती है और जैव विविधता और समुदायों की एक आश्चर्यजनक सारणी का समर्थन करती है। बेसन में महाराष्ट्र के नासिक, नागपुर, वर्धा, नांदेड़ और चंद्रपुर और तेलंगाना में भद्राचलम, निजामाबाद, मंचेरियल और रामागुंडम, आंध्र प्रदेश में राजमुंदरी और नरसापुर और मध्य प्रदेश में सिवनी और बालाघाट जैसे महत्वपूर्ण शहर शामिल हैं। गोदावरी नदी का धार्मिक महत्व इस नदी को अपनी पवित्रता की वजह से गंगा की बहन से कम नहीं माना जाता और ये भारत की सबसे पवित्र 7 नदियों में से एक है। नासिक शहर धार्मिक रूप से न केवल इस दक्षिण वाहिनी गंगा के जन्मस्थान के रूप में महत्वपूर्ण है, जहां उन्होंने अरब सागर में गिरने से इनकार कर दिया था, बल्कि रामायण के साथ शहर के गहरे जुड़ाव के कारण भी ये महत्वपूर्ण है। नासिक को दंडकारण्य का एक हिस्सा माना जाता है, जहां भगवान राम लगभग 14 वर्षों तक वनवास में रहे थे। वास्तव में गोदावरी अपने मूल में कई उल्लेखनीय घटनाओं की साक्षी है। नांदेड़ में अपनी मध्य पहुंच में तख्त श्री हुजूर साहिब नदी के किनारे की शोभा बढ़ाते हैं, जहां गुरु गोबिंद सिंह ने अंतिम सांस ली थी। ये स्थान सिख धर्म के 5 पवित्र स्थानों में से एक है। गोदावरी के इतिहास की बात की जाए तो विशेषज्ञों का मानना है कि इसका नामकरण तेलुगु भाषा शब्द गोद से हुआ है। इसका अर्थ होता है मर्यादा।
इसकी एक कहानी के हिसाब से एक बार महर्षि गौतम ने घोर तप किया था। इससे रुद्र प्रसन्न हो गए थे और उन्होंने एक बाल के प्रभाव से गंगा को प्रवाहित किया था। गंगा जल के स्पर्श से एक मृत गाय पुनर्जीवित हो गई थी। इसी कारण इसका नाम गोदावरी पड़ा था। ऋषि गौतम से संबंध जोड़े जाने के कारण इसे गौतमी के नाम से भी जाना जाता है। इस नदी में नहाने से सारे पाप धुल जाते हैं, इसलिए इसको वृद्ध गंगा या प्राचीन गंगा के नाम से भी पुकारा जाता है। गोदावरी की सात धारा वशिष्ठा, कौशिकी, वृद्ध गौतमी, भारद्वाजी, आत्रेयी और तुल्या अति प्रसिद्ध हैं। सात भागों में विभाजित होने के कारण इसे सप्त गोदावरी भी कहते हैं। इसी तरह नदियों की जब भी बात की जाती है तो गोदावरी नदी का अपना अलग स्थान और पवित्रता है, जो इसे अन्य नदियों की तरह खास बनाता है। आपको हमारी स्टोरी कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं।